प्रताप का सिर कभी झुका नहीं, इस बात से अकबर भी शर्मिंदा था। मुगल कभी चैन से सो ना सके जब तक मेवाड़ी राणा ज़िंदा था। यह कहानी इतिहास के पन्नों में अपनी बहादुरी के तमाम किस्से दर्ज कराने वाले सूरवीर सपूत महाराणा प्रताप की है। महाराणा प्रताप के शौर्य और बहादुरी की मिसाल पूरी दुनिया में दी जाती है। उन्होंने अपने पराक्रम से मुगलों को नाको चने चबवा दिए थे। बता दें, महाराणा प्रताप का जन्म राजस्थान के कुंभलगढ़ दुर्ग में 9 मई 1540 को हुआ था। वह महाराणा उदय सिंह और माता जयवंत कंवर की संतान थे। उनकी वीरता के अनेक किस्से मशहूर हैं। महाराणा प्रताप युद्ध कौशल में पारंगत होने के साथ साथ बेहद शक्तिशाली थे। कहा जाता है कि वह सात फुट पाँच इंच लंबे और अपने साथ हमेशा मशहूर भाला और दो तलवारें रखते थे। इसके साथ ही वह बहत्तर किलो का कवच भी धारण किया करते थे। लोक मान्यताओं की माने तो महाराणा प्रताप हथियार, कवच और दूसरे साजो सामान समेत कुल 200 किलो से ज़्यादा वज़न लेकर चलते थे। मुगल शासक अकबर जब पूरे भारत पर कब्जा करने में जुटा था, तब मेवाड़ के वीर योद्धा महाराणा प्रताप ने अपने राज्य को बचाने के लिए युद्ध लड़े और विजय प्राप्त की। युद्ध के दौरान मुगलों के छक्के छुड़ा दिए थे। हल्दी घाटी के युद्ध में उन्होंने दिखाया था अपनी कुशल और बहादुरी के किस्सों में से एक 8 जून 1576 में हुआ हल्दी घाटी का युद्ध भी था, जहाँ महाराणा प्रताप ने मुगल सम्राट अकबर की सेना के साथ युद्ध किया था, जिसमें वह आमेर राजा मानसिंह के नेतृत्व में लगभग पाँच हज़ार से दस हज़ार से भिड़े थे। उन्होंने तीन हज़ार घुड़सवार और चार सौ भील धनुर्धारियों का सामना किया था। इस युद्ध में वह बुरी तरह जख्मी भी हुए थे, जिसके बाद उन्हें जंगल में रहना पड़ा और उन्होंने हार नहीं मानी और अपनी सेना को तैयार कर फिर से हमला बोला। कहा जाता है कि उन्हें कई दिनों तक जंगलों में रहना पड़ा था। इस दौरान उनके पास खाने की कोई ठीक व्यवस्था नहीं थी, लेकिन उन्होंने तब भी हार नहीं मानी थी। इसीलिए एक लाइन कही जाती है, चेतक पर चढ़ जिसने भाले से दुश्मन संहारे थे, मातृभूमि की रक्षा के लिए जिसने जंगल में कई साल गुजारे थे। इसी के साथ हम अपने वीडियो को ख़त्म करते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लिए लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.